यात्रा मार्ग में होटल, ढाबों, टी स्टॉल, फल, जूस और पान के खोखे पर नेम प्लेट लगाने की मांग उठाने वाले स्वामी यशवीर महाराज एक बार फिर अपनी अनोखी अपील को लेकर चर्चाओं में हैं। नेम प्लेट विवाद पर सुप्रीम कोर्ट की अंतरिम रोक लगी है। इसके बाद जहां विशेष समुदाय के छोटे बड़े दुकानदारों ने अपनी अपनी दुकानों से नेम प्लेट हटाकर पहले की तरह कारोबार शुरू कर दिया है, तो वहीं स्वामी यशवीर महाराज ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश को चुनौती देते हुए मंगलवार को अनोखी मुहिम शुरू की। उन्होंने सभी सनातनी व्यापारियों से अपील की है कि सभी छोटे बड़े दुकानदार अपने प्रतिष्ठानों पर ओम लिखें, भगवा झंडा और भगवान विष्णु के अवतार भगवान बाराह की मूर्ति लगाएं। यही नहीं, स्वामी ने होटल, ढाबे, फल, जूस की ठेली लगाने वाले हिंदू दुकानदारों को भगवान बाराह की मूर्ति भेंट कर अभियान को तेज करने की अपील की।
हमने जो अभियान प्रारंभ किया था कि जितने भी होटल है, ढाबे हैं, चाय की दुकान है, मिठाई की दुकान है, जूस की दुकान है और फलों की दुकान है, फलों के ठेले या खाद्य पदार्थ के जो दूसरे प्रतिष्ठान है कि वे मोटे अक्षरों में अपना नाम लिखे और सुप्रीम कोर्ट ने उस पर अंतरिम रोक लगा दी। लेकिन अब मैं ये कहना चाहता हूँ अपने सनातन धर्म के लोगों को, आप अपने होटल, ढाबे आदि खाद्य पदार्थ की जो दुकानें हैं उस पर मोटे अक्षरों में अपना नाम लिखे, आधार कार्ड की ट्रू कॉपी चिपकाएं और अपने दुकान पर भगवे रंग का ओम का झंडा।